नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। लोकसभा चुनाव बेहद करीब है। वहीं लोकसभा चुनाव से पहले बिहार की राजनीति में बड़ी उलटफेर देखने को मिली। सीएम नीतीश ने महागठबंधन का साथ छोड़कर एनडीए का दामन थाम लिया है। वहीं बिहार में जदयू और बीजेपी के गठबंधन से लोकसभा में सीटों के बंटवारा को लेकर भी पेच फंस सकता है। बिहार में कई ऐसे लोकसभा क्षेत्र हैं जहां सीटों को लेकर गठबंधन के नेता आपस में भिड़ रहे हैं। वहीं कई जगह तो जदयू के नेता ही लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए एक दूसरे के आमने सामने हैं। तो आइए आज हम लोकसभा सीट मधेपुरा को लेकर बातचीत करते हैं, जहां जदयू के ही उम्मीदवारों के बीच सीट बंटवारा को लेकर माथापच्ची हो सकती है। दरअसल जदयू के दो उम्मीदवार मधेपुरा सीट पर अपना अपना दावा कर रहे हैं। वर्तमान में यह सीट जदयू के पाले में ही है। जदयू के दिनेश चंद्र यादव फिलहाल मधेपुरा के सांसद हैं। खबरों की माने तो मधेपुरा सीट के लिए जदयू से दो उम्मीदवार एक दूसरे के आमने सामने हैं। एक तो वर्तमान सांसद दिनेश चंद्र यादव और दूसरे बीपी मंडल के पौत्र निखिल मंडल। वहीं राजद की ओर से भी इस सीट पर बड़े नेता का दावा किया जा रहा है। मालूम हो कि मधेपुरा सीट को दिवंगत शरद यादव की विरासत के तौर पर देखा जाता है। शरद यादव ने लंबे समय तक मधेपुरा का प्रतिनिधित्व किया। साल 1991, 1996, 1999 और 2009 में शरद ने लोकसभा में मधेपुरा का प्रतिनिधित्व किया था। वहीं 2019 में शरद जदयू के दिनेश चंद्र यादव के हाथों पराजित हो गए थे। वहीं ऐसा माना जा रहा है कि इस सीट पर उनके बेटे शांतनु यादव चुनाव लड़ने का दावा कर सकते हैं। शांतनु यादव राजद के टिकट पर यहां मैदान में उतरने की तैयारी कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि स्वर्गीय शरद यादव ने अपने आखिरी समय में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से बातचीत की थी। तब लालू यादव ने उन्हें विश्वास दिलाया था कि वह उनके पुत्र को मधेपुरा से कैंडिडेट बनाएंगे। अब ऐसा माना जा रहा है कि अपने वादे को पूरा करते हुए लालू यादव loksabha chunav 2024 में शांतनु यादव को मैदान में उतार सकते हैं। अभी madhepura loksabha seet जदयू के पास है। कभी शरद के शिष्य रहे दिनेश चंद्र यादव यहां से जदयू के सांसद है। वहीं अगर जदयू की बात करें तो जदयू के दो उम्मीदवार इस सीट पर अपनी अपनी दावेदारी कर सकते हैं। माना जा रहा है कि इस बार जदयू मधेपुरा से वीपी मंडल के पौत्र निखिल मंडल को मैदान में उतारने के फिराक में लगी है। वहीं दिनेश चंद्र यादव का यहां से पत्ता कट सकता है। निखिल मंडल मंडल कमीशन के चेयरमैन और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री वीपी मंडल के पौत्र हैं। जदयू की ओर से इस बार लोकसभा चुनाव में निखिल मंडल को ही मधेपुरा सीट से अपने उम्मीदवार के तौर पर उतारने की तैयारी चल रही है। जदयू के उम्मीदवार बदलने का एक और यह वजह है कि यहां लोगों का वर्तमान सांसद के प्रति काफी आक्रोश है। दिनेश चंद्र यादव का अपने क्षेत्र के विकास में भागीदारी बिल्कुल ही शून्य है। वह 5 सालों में पहली बार कर्पूरी चर्चा के दौरान संगठन की बैठक में शामिल हुए थे। सांसद के बारे में कहा जाता है कि अपने क्षेत्र के किसी गांव में शायद ही 5 साल में वह दूसरी बार गए हो।
जिससे आम लोगों ने उनका भरपूर विरोध किया था। मधेपुरा में बाढ़ के कारण भी लोगों को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। यहाँ भी उनका दौरा नहीं हुआ है। लोगों का कहना है कि उनके सांसद उनके लिए कोई भी कार्य नहीं करते। यही बड़ी वजह है कि मधेपुरा सीट को बचाने के लिए जदयू यहां से निखिल मंडल को मैदान में उतारने की तैयारी कर रही है। मधेपुरा के लोगों का सांसद के प्रति आक्रोश नगर निकाय चुनाव में ही देखने को मिल गया था। नगर निकाय चुनाव में मधेपुरा लोकसभा के वर्तमान जदयू सांसद और कोसी क्षेत्र के कद्दावर नेता दिनेश चंद्र यादव की पत्नी महापौर रेणु सिन्हा तीसरे स्थान पर रही थी। उन्हें 9,962 मत प्राप्त हुए। इस चुनाव में सांसद की पत्नी को हार का सामना करना पड़ा था। वहीं इस चुनाव में पत्नी को जीत दिलाने के लिए मधेपुरा सांसद दिनेश चंद्र यादव ने डोर टू डोर खुद से चुनाव में प्रचार किया था। वे गली गली, एक एक मोहल्ले में जाकर मतदाताओं से मिले। इतना ही नहीं, चुनाव प्रचार प्रसार के अंतिम दिन सांसद ने खुद रोड शो में शामिल होकर अपनी पूरी ताकत झोंक दी और अपनी पत्नी रेणु सिन्हा के पक्ष में वोट डालने के लिए मतदाताओं से अपील भी की। इसके बावजूद उन्हें सहरसा नगर निगम के चुनाव में करारी हार का सामना करना पड़ा। वहीं वर्तमान में भी देखा जाए तो वहां की जनता में वर्तमान सांसद से अधिक निखिल मंडल की मांग है। सर्वे को देखें तो जनता की पहली पसंद निखिल मंडल है। यादव समाज का ही हमेशा दबदबा रहा है। वहीं मधेपुरा लोकसभा क्षेत्र की अगर बात करें तो यह सिर्फ बिहार में ही नहीं बल्कि पूरे देश में चर्चित लोकसभा सीट है। राष्ट्रीय राजनीति के बड़े और कद्दावर नेताओं ने यहां से चुनाव लड़ा है। राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव, जन अधिकार पार्टी सुप्रीमो राजेश रंजन और पप्पू यादव, जनता दल यूनाइटेड के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष स्वर्गीय शरद यादव, मंडल कमीशन के अध्यक्ष बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल जैसे राजनीतिक धुरंधरों ने madhepura loksabha seet का प्रतिनिधित्व किया है। इस सीट के बारे में कहा जाता है कि सांसद चाहे किसी भी राजनीतिक दल का बने, लेकिन वह होगा यादव जाति से ही। 1967 से लेकर 2019 तक के सभी चुनावों में यहां से हर बार यादव उम्मीदवार ने ही जीत हासिल की। madhepura loksabha seet पर हुए अब तक के 16 चुनाव परिणामों को अगर आप देखेंगे तो 4 बार राष्ट्रीय जनता दल ने 1998, 2004, 2004 का उपचुनाव और 2014, 3 बार कांग्रेस ने 1971, 1980 और 1984, वहीं 3 बार जनता दल ने 1989, 1991 और 1996, 3 बार जनता दल यूनाइटेड ने 1999, 2009 और 2019 और एक एक बार संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी ने जो कि 1967 और भारतीय लोक दल ने 1977 तथा निर्दलीय उम्मीदवार ने 1968 का उपचुनाव यहां से जीता है। मधेपुरा लोकसभा क्षेत्र में 6 विधानसभा क्षेत्र हैं: मधेपुरा, सोनबरसा, आलमनगर, सहरसा, बिहारीगंज और महिषी। सहरसा, सोनबरसा और महिषी विधानसभा क्षेत्र सहरसा जिले के अंतर्गत आते हैं। तो यह सारे जो नाम राजद की तरफ से और जदयू की तरफ से निकल कर आ रहे हैं। जदयू की तरफ से दो लोगों के बीच आमना सामना होने वाला है ऐसी खबरों की मानी तो, क्योंकि अभी फिलहाल जो सांसद है वो वहां के सीटिंग सांसद तो जरूर है, लेकिन लोगों के मन में उनको लेकर काफी आक्रोश देखा जा रहा है। तो जदयू कहीं ना कहीं अब निखिल मंडल को वहां से चुनाव में उतारने की तैयारी कर रही है। वहीं राजद की तरफ से भी अपनी तैयारी की जा रही है। तो ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि मधेपुरा सीट जो है उस पर किसमें और किसमें आमना सामना होता है और आखिरकार किसको जीत मिलती है। तो फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।